शिक्षक साथियों नमस्कार। मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। एक बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है जो नियोजित शिक्षकों को मिलने वाले राज्यकर्मी के दर्जे से संबंधित है, जिसके पक्ष में एक पत्र भी निकला है जिसमें नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी होने का स्पष्ट वर्णन है। तो अब इसमें कोई दो राय नहीं है कि नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी नहीं बनेंगे। इस पत्र के आधार पर नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी मानकर चला जा रहा है और राज्यकर्मी वाला नियम कानून भी अभी से जारी होने लगा है। संबंधित पत्र को आप वीडियो के अंत में देखेंगे तो यह बिल्कुल साफ है कि विशिष्ट शिक्षक नियमावली का संशोधित रूप बहुत ही जल्द इसी सप्ताह जारी हो जाएगा। तो अभी राज्यकर्मी का दर्जा दिए जाने में ऊहापोह की स्थिति बनी हुई थी, किंतु अब संबंधित पत्र को देखने पर बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि बहुत ही जल्द नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी के दर्जे की घोषणा कर दी जाएगी। बात करें नियोजित शिक्षकों के संवर्ग की, तो न्यूज है कि सभी नियोजित शिक्षक परीक्षा देने के उपरांत राज्यकर्मी अध्यापक संवर्ग में बन जाएंगे, अर्थात बिल्कुल बीपीएससी शिक्षकों की तरह सारी सुविधाएं एवं भत्ते प्राप्त होंगे। किंतु एक समस्या यह भी होगी कि उनका स्थानांतरण अपने गृह प्रखंड से अलग दूसरे प्रखंड में हो जाएगा। एक और बड़ी बात सामने आ रही है, पहले बताया जा रहा था कि जब अध्यापक संवर्ग होगा तो एक संवर्ग एक परीक्षा के अंतर्गत बीपीएससी ही नियोजित शिक्षकों की परीक्षा लेगा, तो यह बात बिल्कुल गलत है, अफवाह है। शिक्षक बनने हेतु जिनकी परीक्षा बीपीएससी ने लिया है वे फ्रेश कैंडिडेट के रूप में हैं, किंतु जो सक्षमता परीक्षा नियोजित शिक्षक देंगे वह परीक्षा विभागीय परीक्षा होगी, जैसे कि दक्षता परीक्षा हुई थी, इसमें सभी अभ्यर्थी शिक्षक ही होंगे। तो यह पक्का है कि बीएसईबी ही सक्षमता परीक्षा लेगी, क्योंकि बहुत पहले से बीएसईबी से सक्षमता परीक्षा के विषय पर बातचीत भी चल रहा है और सारी तैयारियां लगभग पूरी हैं और यह परीक्षा दिसंबर माह में ही हो जाएगी। नियमावली संशोधित होकर तैयार हो चुकी है। संवर्ग क्लियर होते ही इसे शिक्षा विभाग के वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा और संभव है कि उसके बाद ही इसे कैबिनेट में लाकर मुहर लगाया जाएगा। अब आइए वह पत्र देखते हैं जिसमें नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी माना जा रहा है और राज्यकर्मी वाला नियम भी लागू किया जा रहा है। तो पत्र है बिहार सरकार शिक्षा विभाग अधिसूचना, यहाँ संचिका संख्या आप देख रहे हैं दो हजार छह सौ तिरानवे और दिनांक देख रहे हैं सत्ताईस ग्यारह दो हजार तेईस।
आइए यहाँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन दी गई है जिसे हम लोग देखते हैं। यहाँ लिखा है, साथ ही चूंकि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी घोषित करने की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है, अतः इन पर भी राज्य सरकार द्वारा तय सरकारी अवकाश लागू होते हैं। अर्थात इसमें यह माना जा रहा है कि सभी नियोजित शिक्षक अब बहुत ही जल्द राज्यकर्मी घोषित हो जाएंगे और राज्यकर्मी के अनुसार ही इन पर यह नियम अर्थात घोषित अवकाश वाला नियम लागू किया जा रहा है। तो अब इस पत्र को देखने के बाद इसमें कोई दो राय नहीं है कि अब बहुत ही जल्द सभी नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी बन जाएंगे। इस वीडियो में इसी न्यूज की ओर आपका ध्यान आकर्षण कराना था। धन्यवाद।